हेलो स्टूडेंट, हमारे engineering material channel पे आप सभी का स्वागत करते हैं। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे selection of the type of vessel. ये जो हमारा टॉपिक है ये पीडी सब्जेक्ट से लिया गया है, अर्थात selection of the type of vessel, अर्थात इसका जो अर्थ होता है वेसल के प्रकार का चयन। ठीक है, ये जो हमारा टॉपिक है ये एग्ज़ाम में बहुत ही बार पूछे जाने वाला एक क्वेश्चन है। तो देखिए, सामान्यतः किसी वेसल को डिज़ाइन में टाइप को चुनते समय उसकी सेवा विशेष अच्छी हो, यह पहला स्टेप है। अर्थात सामान्यतः किसी वेसल को डिज़ाइन में टाइप को चुनते समय उसकी सेवा विशेष अच्छी हो, ठीक है, यह हमें पहला, यह पहला स्टेप है। ठीक है, प्राकृतिक वेसल के कार्य तथा स्थिति फ्लूइड की प्राकृतिक वेसल के चुनाव को प्रभावित करने वाले प्राथमिक कारक है। अर्थात यह जो होता है प्राकृतिक वेसल के कार्य, ठीक है, प्रा-, प्राकृतिक वेसल के कार्य तथा स्थिति फ्लूइड की प्राकृतिक वेसल के चुनाव को प्रभावित करने वाले प्राथमिक कारक है। काम आने वाले वेसल के लिए operation, temperature and pressure, storage और क्षमता के अनुसार वॉल्यूम, वर्क और सर्विस बनाने के लिए प्रयुक्त मटेरियल आदि पर विशेष ध्यान दिया जाता है। अर्थात काम आने वाले वेसल के लिए जो हमारा ऑपरेशन होता है, operation, temperature and pressure, storage और क्षमता, ठीक है, के अनुसार वॉल्यूम अर्थात आयतन, वर्क और सर्विस बनाने के लिए प्रयुक्त मटेरियल आदि पर विशेष ध्यान दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए नंबर पहला, ज्योमेट्रिक आकार के अनुसार वेसल दो प्रकार के होते हैं। अर्थात जो हमारा वेसल होता है ये ज्योमेट्रिक आकार के अनुसार वेसल दो प्रकार के होते हैं। तो देखिए नंबर पहला कौन सा होता है, ओपन टैंक। ठीक है, नंबर पहला जो वेसल का टाइप होता है ये ओपन टैंक होता है। और नंबर दूसरा जो होता है flat bottomed vertical cylindrical tanks. ठीक है, अब देखिए यहाँ थिन सेल के लिए मोटाई जो होता है वो हमारा होता है is greater than, ठीक है, डी बाई टेन भी हो सकता है, या थिन सेल के लिए मोटाई जो होता है is less than D by ten भी हो सकता है। ठीक है, तो देखिए जहाँ पे ये जो हमारा डी है, where D is equal to diameter of shell है, ठीक है, vertical cylinder, cylindrical and spherical और मॉडिफाइड सर्विस Vessel के लिए। Vessel के लिए ऑपरेटिंग कंडीशन निम्नलिखित है, अर्थात Vessel के लिए जो है हमारा ऑपरेटिंग जो कंडीशन है वो निम्नलिखित है। तो देखिए पहला कौन सा है, ऑपरेशन प्रेशर ऑपरेशन के समय, ठीक है, ऑपरेशन के समय नॉर्मल रखना चाहिए, अर्थात ऑपरेशन प्रेशर ऑपरेशन के समय नॉर्मल रखना चाहिए। सामान्य मान में दाब 10% से अधिकतम दाब नहीं हो, अर्थात सामान्य मान से, सामान्य वैल्यूज में, ठीक है, मान में दाब जो होता है प्रेशर वो 10% से अधिकतम दाब नहीं हो, ये हमें ध्यान देना है। और नंबर दूसरा पॉइंट है, फ्लूइड का ताप कांस्टेंट हो और लिक्विड्स का निलंबन ताप ज्ञात होना चाहिए। अर्थात जो हमारा फ्लूइड होता है का ताप कांस्टेंट हो, अर्थात स्थिर हो, और जो लिक्विड्स होते हैं अर्थात द्रव होते हैं, द्रव का निलंबन ताप ज्ञात होना चाहिए। और नंबर तीसरा पॉइंट है, कंटेंट फ्लूइड का संरक्षण वातावरण का प्रभाव रासायनिक, ये देखिए यहाँ पे रासायनिक रहेगा, ठीक है, टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया है। रासायनिक अभिक्रिया प्रवाह की गति से क्रोजन तथा इरेडिएशन के प्रभाव पर रासायनिक अभिक्रिया प्रवाह पर विचार करते हैं। अर्थात कंटेंट फ्लूइड का संरक्षण वातावरण, वातावरण का जो प्रभाव है वो रासायनिक अभिक्रिया प्रवाह की गति से क्रोजन जो होता है, क्रोजन तथा इरेडिएशन के प्रभाव पर रासायनिक अभिक्रिया प्रभाव पर विचार करते हैं। और नंबर चौथा पॉइंट है, हवा गिरने वाली बर्फ प्रेशर Vessel से जुड़े pipe system, pumps, valve, agitator के डेड भार पर Vessel की सपोर्टिंग पर प्रभाव पर भी विचार किया जाता है। अर्थात हवा गिरने वाली बर्फ प्रेशर Vessel से जुड़े पाइप सिस्टम और पंप्स, वाल्व्स, एजिटेटर्स के डेड भार पर Vessel की सपोर्टिंग पर प्रभाव पर भी विचार किया जाता है। देखिए भूकंप आदि के समय समय अतिरिक्त भार का Vessel के लिए प्रबंध ताप और दाब बढ़ाने पर इमरजेंसी मैनेजमेंट तथा ऑपरेटिंग प्रोसेस को प्रारंभ करने और बंद करने पर ध्यान देना होगा।
अर्थात भूकंप आदि के समय, जब भूकंप आता है, भूकंप आदि के समय अतिरिक्त भार का Vessel, ठीक है, के लिए प्रबंध ताप और दाब बढ़ाने पर इमरजेंसी मैनेजमेंट, ठीक है, इमरजेंसी मैनेजमेंट तथा ऑपरेटिंग प्रोसेस को प्रारंभ करने और बंद करने पर ध्यान देना होगा। तो इसी प्रकार से Vessel का हम चयन करते हैं। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है। पीडी के और भी वीडियो अपलोड किए गए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं।